यह बहुँ ज्यादा है अभी इसके अंदर पूरा भरा हुआ है यह पूरा बोतल के अंदर ओल मेक्स है भाई इसकी क्लीनिंग ही सबसे बड़ी कॉम्प्लिकेटड है यह देख रहा नहीं इंजन का नास नहीं होगा ऐसे में यह दो कुलेंट की लाइनों में यह हाल है और इसके आने से नुक्सान क्या हुआ है यह समझे पहले तेखिए बोस पाइप को फूरा फुला Аंशा दिया वाटर शर्कुलेशं रुक हरी थरीद होगा और इंजन खतम हो चाण पैणा कहां कि यह वीटर की लाइन और यह गाड़ी का ओएल कुलर और यह दंतर दीन पहले फेलह गया था तो किसी मिस्तिरी ने क्या किया, ओयल कुलर तो बदल दिया, लेकिन इसकी क्लीनिंग नहीं करी, अरे ओयल कुलर की नहीं, कुलेंट के लाइन में जो घुसा था इंजन ओयल, उसकी क्लीनिंग ही नहीं करी, जिसकी वैसे दुबारा ओभरीट हुआ और पूरी गैस कीट खतम कर दे ओयल कुलर क्या हुआ यहां ओयल का प्रेशर और कुलेंट का प्रेशर दोनों एक साथ चलता है ताकि ओयल का जो टमप्रेचर है वह डाउन हो सके जैसे कुलेंट गाड़ी में डाला जाता है ताकि इंजन का टमप्रेचर डाउन हो सके इसके लिए ओयल कुलर लगाया जात के कस्टमर को दे दी यदि उस टैम में पूरा क्लीनिंग कर लेते न तो साइद एक गैस्कित नहीं उड़ता और गाड़ी ओवरीट नहीं होती तो कभी भी क्लीन कर लें यह देख रहें न यह ओएल की ओएल कितना बुरा घुसा हुआ है यह हीटर वाला अंदर है अंदर में ह क्योंकि कुलेंट सरकुलेट ही नहीं हुआ और इसका हैट गैस्कित बुरी तरीके से जल गया यह हैट गैस्कित जल गया अभी तक भी गनीमत थी पूरा इंजन सीज होना तो कभी भी ऐसा ओल पानी का दिक्कत आए तो सबसे पहले ओल कूलर बदलो पूरा लाइन क्लियर कर कि नहीं नहीं सकता उभी क्या रिडियैटर है वहल पूरा बढ़ेगा वह बहुत माइनर कि आ रहा है भी सर्कुलेषन बंद कर देगा और यह एडीएटर मुझे अच्छे तरीकसे क्लीन करना पड़ेगा ये piplline खराब हो गई है इस pipeline को बदलना पड़ेगा ये pipeline ठीक है एक खराब हो गई है इससे मेने को बदलना पड़ेगा head गैसकिट बदलना पड़ेगा timing belt अब चुक है खोला ahead मैंने तो timing करें कि देख रहें से साथ मैं बादलना पड़ेगा रियनल्ट का ओरिजनल Santo मज़ हैड़्यस कुछ दिखा हो फोकस करकर कि को भाई को डालता नहीं है इतने मह थे के स्कीट पो ये ओरिजनल हेड ट्वेश्क्राइब सकते डालूंगा मैं औरिजिनल रिनल्ट का टाइमिंग टालूंगा देख रहे हैं न ऑरिजिनल मनाई है टाइमिंग भी इसके अंदर गीज़ए लेल धान का लोगोt और डिखा लोगत रिनत लिखागस पाईप लिखा हुआ पाइप लाइन पर पाईपलाइन टाल रहा हुए एक और श्राब होगी है यह भी रिनल्ट लिखा हूँ औरिजनल दिखा हो तो जैन्वन यह pipeline डालूँगा यहां से face चेक कर लिया बिल्कुल यहां से head का block का face 00 है तो मैं पूरी cleaning कर लिया यह देख सके से cleaning कर लिया यह line को petrol से clean करूँगा इसको इस वाले line को मैं petrol से clean करूँगा रेडियेटर को पेट्रोल से क्लेन करूंगा यह हेड है हेड का माइनर फेसिंग करा दिया वाल गाइड सीट सील न्यू डलवा दी ताकि अब पीकप में भी दम मज़ा आजागा पीकप भी बिल्कुल जीरो जीरो अब माइनर फेस कराया है मैंने एमरी फेस कटाई नहीं कराय गाड़ी नहीं कराए तो मैंने एमरी फेस करवाया और ओर फेस से पीकप में मज़ा आ जाएगा हलाकि मैंने एक दो और भी फेट कराएं अभी मैं इंजिन कर रहा हूं लगतार आप अब यह चीजे मैंने फेस करादी वाल डलवा दिया, ओरिजिनल पार डालूंगा, गाड़ी मजा गाड़ देने, ठीक है, तो यह step है, कभी भी oil cooler, oil panie mix हो, तो इस तरीके से गाड़ी को किया जाता है, जैसे मैं काड़ी को कर रहा हूं, यह सही प्रोसेस है, यह स.. इसके पूरा, पाइप लाइड क्लीन कर ली nya अच्छी तरीके से और इसके इजयार भी ख्लीन कर लिये अच्छी तरिक हो बहुत ज्याद़ जामते हैं ना इसके बहूत ज्यादे जामते हैं अभी हेड कज कしद है दाइबिंग इधर से लगा दी एक अगजश्टर खराब है इसके इंजयक्टर निकालने त्रू और नया पेत्रोर न systematic bạn र dłखर रहे हो ना है इसर से पेट्रोल डाल रहे है इस पाईप लाइन से इस से पेट्रोल डाल रहे है और दूसरे से निकल रहा है क्योंकि यह सफाई होना जरूरी यह बढ़ना दूबारा इंजन को जो ना नाज कर देगा अभी तो आदाई इंजन सी जुआ है पूरा भी हो सकता है पाइप को चेंज करी है वाजी वाज चलो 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 मारदो दबाके अच्छा ये वह बोड़ी दाल दिया अपने एक इंजक्टर सोड थे तो ये बोड़ी हमने चेंज कर आए इंजक्टर की देख सकते हैं दूसरी इंजेक्टर ले ली इंजेक्टर की सर्विस हो गई पूरी ये रेल की सर्विस हो गई पूरी पाइपलाइन की सर्विस हो अब इसे फिट करेंगे इजी यार इंटरकुलर है सब लगा दिए इधर से टाइमिंग बेल्ट लगा दिए एक अर्जेस्टर खराब था जैन वन निजान का ओरिजनल जो कहते हैं रिनल्ट का निजान का तो जानते ही है तो ओरिजनल पार्ट एक बैरिंग मंगाई हमने जैन वन यह वाला खराब हो जाता था अब इसे लगाएंगे कि फिटिंग सारी हो गई इस्टार्ट कि अधार कि अधार कि चलो इसे और रहा करो बढ़िया कर गए बैतरीन तरीके से अब गाड़ी हीट हुई है अब थोड़ा थोड़ा करके देख सकते हैं किनारे पर जराक जराक सा अभी हलका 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 ओएगा इस डब्बे को चार-पांच बार क्लीन करना पड़ेगा बस उसके वासर बिल्कुल सैट हो जागा क्लीन हो जागा इसलिए कुलेंट नही अब धीरे-धीरे मतलब रहा कर लेंगे ताकि जो भी अभी अभी आया हुआ डब्बे का उसारा हट जाए उसको फिर दुबारा साप करने का मज आ जागा अभी मैंने दुबारा से डब्बे को साप कर दिया बढ़िया करके देख सकते हैं विल्कुल क्लेनिंग कर दी एक न अब हर तरह से चला के देख लिए गाड़ी बिल्कुल मज़ा गाट रही है जीरो-जीरो पिल्कुल और पीकप इतना जबर जस्त हो गया ना बिल्कुल बहतरीन पिकप हो गया एक एरवक की लाइट आ रही है वह मैं देखूंगा और यह देख रहा है बिल्कुल भी तीसरे गेर में उठ रही है 25 से पहले पहले वर्ना तो मतलब ही नहीं कि तीसरे गेर में उठ जावे गाड़ी यह देख रहा है यह पीक आप रोड ने मिल रहे है इस गाड़ी को चलने के लिए सुच बहुत तो ही है देखर कितना भगाता हुए लेकिन आप यहां पर एक लेना लगी स्वय गाड़ी है निसान की एक और जा रही है उदर से लेकिन उसको ओवर्ट एक चड़ाई देखाओ चड़ाई अब बिल्कुल दम तोड़ने को तयार नहीं है गाड़ी यह देखो जगा ना मिल रहा है नहीं तो भाई निकाल देगी गाड़ी यह देखो पीना एक क्या करेंगा वी तो लिदेगा